हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है। तो friends, RRC group D joining update 2023, 16 मई को rojgar mela लगना तय। फ्रेंड्स, आप लोग जान रहे हैं अभी तक रोज़गार मेले को लेकर के दो डेट वायरल हो रहे थे बहुत पहले से, एक 15 मई, एक 16 मई, ठीक है, 13 अप्रैल के बाद रोज़गार मेले से। तो 15 मई का डेट तो कहीं से भी किसी मीडिया के रिपोर्ट ने कंफर्म नहीं किया, बट 16 मई के डेट पे लगभग सभी मीडिया वालों ने बोल दिया है। किसी ने कहा है सूत्रों के मुताबिक, तो किसी ने कहा है अधिकारी ने बताया, ठीक। बट अभी तक आप लोगों ने कोई ऑफिशियल सर्कुलर या कोई ऑफिशियल नोटिस या कोई जियो, कोई ऑफिशियल कुछ नहीं अभी देखा नहीं होगा। तो अभी आपके आपके मन में Doubt है कि 16 मई को मेला लगेगा कि नहीं लगेगा, ठीक। जबकि आप जान रहे हैं कि ईमेल और कॉल्स भी आने शुरू हो गए हैं कुछ जोन्स के। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है, क्या ये rojgar mela group D वालों का है या ग्रुप डी वालों के लिए है? इससे पहले भी लोग कन्फ्यूज़न में थे कि वो केवल एनटीपीसी के लिए है, ग्रुप डी के लिए नहीं है, या फिर केवल रेलवे का है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है फ्रेंड्स, कोई भी rojgar mela जो भी लग रहा है वो सभी डिपार्टमेंट्स के लिए है। उसका नाम है pm rojgar mela, ठीक है, ना कि रेलवे rojgar mela, ना कि एनटीपीसी rojgar mela, ना कि ग्रुप डी rojgar mela, ठीक। तो सभी के लिए है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लगेगा तो सबके लिए लगेगा। जो पिछले बार 13 अप्रैल को मेला लगा था, उससे पहले देखे थे उसके कई सारे डेट्स आ चुके थे, वो भी ऑफिशियल सर्कुलर के साथ, न कि केवल हवाबाजी। जैसे इस बार काफ़ी हवाबाजी चला 15 मई 16 मई को लेकर के, ठीक। ऑफिशियल सर्कुलर्स आए थे और 23 मार्च का एक सर्कुलर था, फिर 27 मार्च का था, फिर 30 मार्च का था, फिर 10 अप्रैल का था, फिर फाइनली जाके 13 अप्रैल हो गया, यानी पाँचवें डेट पर जा कर के हो पाया था। और अभी तक इस बार एक भी सर्कुलर नहीं आया है, एक भी डेट को लेकर के सर्कुलर नहीं आया। फिर भी कुछ जोन से मैंने बोला ना, ईमेल्स कॉल्स आने स्टार्ट हो गए हैं कि rojgar mela के लिए आपको बुलाया जा रहा है। और कुछ जोन में क्या हो रहा है, अपना नॉर्मल जैसे हर वैकेंसी में ज्वाइनिंग कराते हैं वैसे करा रहे हैं, अपने डिवीज़न में बुला रहे हैं, चाहे कॉल करके, चाहे ईमेल करके, चाहे ज्वाइनिंग लेटर घर पर सेंड करके, वो नॉर्मल भी अपना काम करें। मैं पहले भी बोला था आपसे कि rojgar mela लगे चाहे न लगे, आपका वैकेंसी प्रोसेस चलता रहेगा, उसके ऊपर रोज़गार मेले का कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अगर गवर्नमेंट आपको काउंट कराना ही चाहेगी रोज़गार मेले में, तो आपको ज्वाइनिंग के बाद भी बुला सकती है, आपको आपके I card के साथ दिखा देगी कि आप इस पोस्ट पर हैं, ठीक है। तो वो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। नीचे क्या लिखा हूँ, कंफर्म अपडेट मिल गया। जी हाँ फ्रेंड्स, कुछ कंफर्म अपडेट मिल गया है। जैसे कि बहुत से लोग परेशान हैं, और स्पेशली गोरखपुर जोन वाले, कि डिवीज़न में फ़ाइल्स गया कि नहीं गया, मतलब कि जो पैनल वाली लिस्ट है और फाइल है, जिसे डोजियर भी बोलते हैं, वो गया कि नहीं गया। तो फ्रेंड्स, मैं बताया था कुछ दिन पहले वीडियो में कि 4 तारीख तक ये लोग भेज देंगे, तो फाइनली वही हुआ भी फ्रेंड्स। आज 4 तारीख है, आज सभी डिवीज़न के एम्प्लॉयज़ का या फिर ऑफिसर का है जिनका जो काम होता है वो आके अपने मतलब डिवीज़न का फ़ाइल लेकर के जा चुके हैं। तो कल सभी डिवीज़न में फ़ाइल्स पहुंच जाएंगे, यानी कि पैनल का जो डिटेल्स है वो पहुंच जाएगा, मतलब ये इम्पैनल हो चुके हैं, ठीक है। तो कल पहुंच जाएगा, कल आपका है फ्राइडे, उसके बाद पड़ जाएगा सैटरडे संडे। तो अभी तो इस वीक आपका कोई काम होना नहीं है, ठीक है, कल फ्राइडे है, फिर सैटरडे संडे, तो कोई काम होना नहीं है, ये आप जान रहे हैं, क्योंकि आज चार तारीख है और सात को आपका संडे पड़ जाएगा, आठ को पड़ रहा है मंडे, तो हो सकता है ये लोग मंडे ट्यूसडे को कुछ वर्क करें और वेंसडे से आपको कुछ अपडेट देना स्टार्ट करें, यानी कि 10 तारीख के आसपास या 10 तारीख के बाद कह सकते हैं। अब इसमें कहेंगे कौन से डिवीज़न का पहले आएगा, तो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने बोला कि सभी डिवीज़न के लोग आज आए थे गोरखपुर में और अपनी अपनी फाइल लेकर के गए हैं। अब डिपेंड करता है कि वो डिवीज़न कैसा वर्क करता है, तो इसलिए अभी नहीं बता सकता हूँ किस डिवीज़न का दस तारीख को है, किस डिवीज़न का ग्यारह तारीख को, किसका बारह तारीख आएगा, ठीक है। बट कुछ ना कुछ अपडेट लगभग सभी डिवीज़न से आपको मिल जाएंगे, दस से बारह तारीख के बीच जरूर अपडेट मिल जाएंगे, ये कन्फर्म है, ठीक। और अगर हम बात करें सोलह तारीख के रोज़गार मेले की, तो अगर सोलह तारीख को rojgar mela लगता है तो फिर आपको कॉल्स या मेल्स मिल जाएंगे, ठीक है, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। उसका डेट मैं ये बता रहा हूँ दस से बारह, चाहे आपका कोई भी डिवीज़न हो, चाहे आपका लखनऊ डिवीज़न हो, वाराणसी डिवीज़न हो, गोरखपुर एच क्यू हो, या फिर आर डी एच ओ हो, या फिर एम सी एफ हो, या फिर इज्जत नगर, कोई भी हो, ठीक है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये ध्यान में रखना है। और आपका आसानी से सब काम हो जाएगा। अब आप लोग दूसरे जोन से कंपेयर करेंगे कि इस जोन का फास्ट हो गया, मेरा स्लो है, तो भाई ऐसे नहीं चलेगा ना। मैंने बोला ना अभी तो आप जोन देख रहे हो, आप डिवीज़न देखोगे, डिवीज़न में भी लोग आगे पीछे रहेंगे, तो ऐसे कंपेरिजन करना सही नहीं है। क्योंकि दिल्ली का जो पैनल है इसके चार दिन बाद आया था गोरखपुर वाले के, और उसका ज्वाइनिंग कुछ मतलब डिवीज़न का स्टार्ट हो, लगभग सब डिवीज़न का स्टार्ट हो गया है, लेकिन उसमें भी पोस्ट वाइज काम हो रहा है। मैं बोला ना डिवीज़न और फिर डिवीज़न के अंदर पोस्ट, तो बहुत कुछ बढ़ते जा रहा है। अभी तक क्या था, आपने जो सी बी टी एग्जाम दिया था कंबाइंड था ऑल इंडिया सारे जोन का, सी बी टी का रिजल्ट भी कंबाइंड आया, फिर उसके बाद सारा काम आर आर बी से आर आर सी के हाथों में चला गया। अब वहाँ से क्या हुआ, सब बट गया, हर एक जोन का अलग अलग फिजिकल हुआ, फिजिकल का रिजल्ट आया, डीवी मेडिकल, सब कुछ अलग अलग हुआ हर जोन का। अब उसके बाद पैनल भी सबका अलग अलग आया, अब पैनल में भी देख रहे हैं पार्ट वाइज आ रहा है। तो ये चीज़ नॉर्मल है फ्रेंड्स, आगे पीछे होता रहता है। अभी देखिए कुछ जोन के मतलब एक पैनल आए हैं, कहीं दो पैनल आए हैं, और कहीं एक पैनल आया तो पूरा लगभग फुल आ गया जितना होना चाहिए, जितने मतलब कैंडिडेट्स जो एलिजिबल थे। जैसे गोरखपुर का ही देखा जाए तो सौ डेढ़ सौ कैंडिडेट्स छूटे हुए हैं, उनका जेन्युइन रीज़न नहीं दिया है, हो सकता है उनका मेडिकल फाइल ना पहुंचा हो या फिर कोई और रीज़न हो। बस सौ डेढ़ सौ ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनका सब कुछ कंप्लीट था बट उनका नाम नहीं आया है, ठीक है। अदरवाइज़ जो बचे हैं वो अब्सेंट हैं या फिर फेल है मेडिकल में, या फिर कह सकते हैं कि डीवी में फेल है, कुछ डीवी में फेल है डॉक्यूमेंट नहीं लगा पाते हैं, या फिर जो पेंडिंग केसेस हैं जैसे कि मिसमैच वाले उनका है। बाकी जो बचे हैं हर तरफ से, मैं बोला सौ से डेढ़ सौ केवल है। अब उनके पैनल की अगर मैं बात करूँ तो बहुत से लोग पूछ रहे कब तक आएगा, तो फ्रेंड्स पुराना अपडेट यही था कि पिछले महीने आ जाना चाहिए था बट अभी तक नहीं आया। अब हो सकता है ये लोग आज से खाली हो गए हैं इस पैनल वाले काम पे, यानी कि जो डिवीज़न पे भेजना था, तो हो सकता है अब ये लोग नेक्स्ट वीक ये, ये भी दे दें।
ठीक है, यानी कि जो नेक्स्ट पैनल आने वाला है सौ, डेढ़ सौ, दो सौ जितना का भी है, हो सकता है दे दें, या फिर अगर बहुत इनके ऊपर प्रेशर पड़ा, टाइम नहीं मिला और rojgar mela अचानक सोलह को लग गया, तो हो सकता है इसके ज्वाइनिंग के प्रोसेस के बाद ये फिर नेक्स्ट पैनल दे दें। तो अब बात करते हैं सोलह तारीख के rojgar mela की क्या सच्चाई है, क्या हो पाएगा नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले मैं जैसे बताया फ्रेंड्स कि पिछले बार जैसे बहुत सारे ऑफिशियल सर्कुलर्स वायरल हुए थे, ठीक है, बट मीडिया में नहीं दिख रहा था। इस बार क्या हुआ, मीडिया में दिख रहा है, कोई ऑफिशियल सर्कुलर नहीं दिख रहा है, तो इस वजह से थोड़ा सा विश्वास करना आप लोग को मुश्किल हो जा रहा है, क्योंकि अब इससे पहले देख चुके कई डेट्स वायरल हो चुके हैं। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे एक ऐसा पॉइंट दिख रहा है ना जिससे लग रहा है कि इस बार सोलह मई को आपका rojgar mela लगेगा। ठीक है, रीज़न क्या है, और जो सोलह मई एक खास डेट है, जो बीजेपी गवर्नमेंट है सेंटर में, उसका नौ साल उस दिन पूरा हो रहा है। इस वजह से लग रहा है ये डेट आगे नहीं बढ़ेगा और किसी तरीके से ऑफिसर्स को प्रेशराइज करके उस दिन ये लोग अपना rojgar mela ऑर्गेनाइज करा लेंगे। ठीक है, तो वो हो जाएगा। अब इसमें सवाल होता है कि क्या ग्रुप डी वाले में मौका मिलेगा, तो मैंने फिर से यही कहा, मतलब जैसे पहले कहा था कि सभी के लिए, केवल ग्रुप डी स्पेशली नहीं है, एन टी पी स्पेशली नहीं है, फिर किसी एक डिपार्टमेंट नहीं, सभी के लिए जिनका जिनका पैनल आ चुका है आज से दस दिन पहले, पंद्रह दिन पहले, उनकी पूरी पॉसिबिलिटी बनती है कि इस रोज़गार मेले में उनको मौका दिया जाएगा। और जिनका अभी तक पैनल नहीं आया है उनकी पॉसिबिलिटी लगभग ना के बराबर है। ठीक है, तो बहुत सी जोन का पैनल दस को आया, ग्यारह को आया, पंद्रह को आया, तो उन सभी को रोज़गार मेले में मौका मिल सकता है। अब जरूरी नहीं सबको मिले। या फिर एक ये भी हो सकता है कि जिस जिस जोन में rojgar mela ऑलरेडी लग चुके हैं वहाँ पे दोबारा न लगे, ये भी पॉसिबिलिटी है। जैसे कि जयपुर वाला जो था वहाँ पे ग्रुप डी वाले बच्चों को बुलाया गया था, ठीक है, rojgar mela ऑलरेडी लग चुका था, हो सकता है वहाँ न लगे। तो यही मैं कह रहा हूँ कि मतलब जहाँ ज़रूरत है वहाँ लोग लगाएंगे। और सोलह को लगने की पॉसिबिलिटीज़ पर दिख रही है, बट मैं अभी यही कहूँगा कि अभी तक मेरे पास ऑफिशियल कन्फर्मेशन नहीं है कि rojgar mela सोलह को ही लगेगा, बट पॉसिबिलिटी पूरी बन रही है। रीज़न ये है कि नौ साल उस दिन पूरे हो रहे बीजेपी गवर्नमेंट को, तो पॉसिबिलिटी तो बन रही है। बाकी जो भी होगा आपको खुद अपडेट मिल जाएगा कहीं ना कहीं से, मेरे चैनल से जरूर मिल जाएगा अगर आएगा कोई अपडेट तो, तो मैं आपको इन्फॉर्म जरूर कर दूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।